सो ये एक बहुत महत्वपूर्ण श्लोक है जो प्रथम श्लोक से जुड़ा हुआ है। सो धृतराष्ट्र वाच, प्रथम श्लोक bhagavadgita का चालू होता है धृतराष्ट्र के किससे? एक, एक प्रश्न से। क्या है प्रश्न? धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेत युत्सवः। किसके लिए एकत्रित हुए हैं? युद्ध के लिए। युत्सवः मामका पांडवाश्चैव किम अकुरुत संजय। कोई बोल सकता है ये तो कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट है ना, ऑलरेडी बोल दिया है कहाँ एकत्रित हुए हैं वो लोग? एक धर्म क्षेत्र है जिसका नाम है कुरुक्षेत्र, और किसके लिए एकत्रित हुए हैं? युद्ध के लिए। फिर ये नेक्स्ट प्रश्न पूछने की आवश्यकता क्या है कि क्या कर रहे हैं? क्योंकि धृतराष्ट्र के मन में एक संदेह था। क्या था वो संदेह? कि कहाँ धर्म क्षेत्र के कारण से दोनों के पार्टी के बीच में कुछ आ, क्या बोलते हैं, आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कुछ बोलते हैं ना, सो ये कहाँ आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट नहीं हो जाए, क्योंकि धृतराष्ट्र की इच्छा थी कि दुर्योधन ही चक्रवर्ती सम्राट बने और पांडवों को कुछ देना नहीं चाहते। ये धृतराष्ट्र का स्वभाव पहले से ही है। So he was very one sided. So यहां संजय उनको बता रहे हैं, एवं मुक्ता ऋषिकेशो गुड़केशेन भारत, क्योंकि उनको पता करना था इनके कार्यकलाप क्या है, किसके? पांडवों के। सो यहां इसलिए वो संबोधित करते हैं अर्जुन को, क्या? गुड़ाकेशेना भारत। सो ये गुड़ाकेश, prabhupada जी बहुत जगह पे ये दो तीन तात्पर्य में बताते हैं गुड़ाकेश क्या है, इसका अर्थ क्या है। और हम सबको अगर krishna का भक्त बनना है तो हमको भी गुड़ाकेश बनना पड़ेगा। सो ये जो अर्थ है जहां prabhupada बताते हैं गुड़का का अर्थ है नींद, और जो नींद का जीत लेता है वह गुड़ाकेश है। और क्योंकि ये संस्कृत शब्द है तो इसके दूसरे भी अर्थ हैं, आलस, निद्रा और थकान। सो महाभारत से हम सब समझ सकते हैं कैसे इन तीनों के ऊपर भग-, अर्जुन ने विजय पाई। सो पहला क्या है? आलस। <clears throat> हम सबको आलस आता है? कितने लोग को नहीं आता है? सबको आता है? अच्छा, आलस है क्या? ये किस कारण से आता है कोई जानता है? आलस क्यों आता है हम सबको? तमोगुण के कारण से।
इसलिए कहा गया है कि हम सब अंधकार में जन्मे हैं। और यहाँ कलयुग में स्पेशली सबसे ज्यादा प्रभावित अगर गुण है वो क्या है? तमोगुण। तमोगुण का प्रथम जो सिम्टम है वो है कि हम ये सोचते हैं हम ये शरीर है। सो इस शरीर को अच्छी तरह से डेकोरेट करते हैं, अच्छे बाल, भगवान ने काले बाल दिए फिर भी हम थोड़ा कलरिंग कर देते हैं क्योंकि हम थोड़े भगवान से अलग लगने लगते हैं। भगवान ने भगवान ने सबको एक जैसे बनाया ना, और जब सफ़ेद हो जाते हैं तो कुछ और कलर करते हैं। सो मनुष्य जीवन पाकर भी हम इन छोटे छोटे चीज़ों में जो बिल्कुल अर्थ नहीं है इसमें, मीनिंगलेस, इन चीज़ों में घिरे हुए हैं। क्यों मीनिंगलेस? क्योंकि सोल के लिए कोई फायदा नहीं इन चीज़ों से, आत्मा के लिए कोई अर्थ नहीं। इसका मतलब ये नहीं कल से आप बाल नहीं बनाओ, जंगली जानवर की तरह यहाँ खड़े हो जाओ। प्रभु जी आपने तो कहा था। Everything has to have a proper balance. आप जब दर्शन करते हैं तो भगवान की, भगवान भी आपका दर्शन कर। इसीलिए गोपियां जो हैं बहुत अच्छी तरह से सज धज कर जाती थी krishna के सामने। क्यों? ताकि krishna के इंद्रियों को आनंद मिले। हम लोग सज धज क्यों जाते हैं? ताकि लोगों को अट्रैक्शन प्राप्त करें, राइट? भक्त क्यों अच्छी तरह से सज कर जाता है? हमारे लिए सजना क्या है? सबके सर पे क्या होना चाहिए? तिलक होना चाहिए। नहीं तो जिसके सर पे तिलक नहीं है, चैतन्य महाप्रभु क्या बताते हैं? भगवान खुद बोल रहे हैं, क्या है वो? एक मृत शरीर है। सो सर पे तिलक होना चाहिए, ये बताता है कि हम क्या हैं? krishna के भक्त। ये जो दो हैं ये भगवान विष्णु के पद चिन्ह है, और ये क्या है? So this shows it's a sign of surrender. Krishna, I am yours. और गले में क्या होना चाहिए? ये कब पहन सकते हैं हम? जब ये तंबाकू, तब ये क्या बोलते हैं, चाय, कॉफी, ऑनियन, गार्लिक्स, ये सब छोड़ दें तब आप सज सकते हैं इससे। ये कोई डेकोरेशन नहीं है। कुछ लोग आकर पूछते हैं स्वामी जी ये, ये कहाँ मिलेगा? सो मैं भी उनको अच्छा छोटा कथा सुना देता हूँ। <clears throat> सो ये तुलसी, तुलसी महारानी कौन है? एक शुद्ध भक्त है, इनके सानिध्य में रह रहे हैं हम।
तुलसी देवी का दूसरा नाम क्या है? भक्ति देवी, भक्ति प्रदायिनी देवी। तुलसी महारानी क्या देती हैं? भगवान कृष्ण के प्रति भक्ति। एक्चुअली भक्ति एक ही जगह यूज कर सकते हैं, भगवान कृष्ण के साथ, दूसरी जगह भक्ति नहीं है। एक समझौता है, मैं कुछ दूंगा तो आप मेरे को भी कुछ देना। इसको क्या बोलते हैं? डीलिंग्स। जैसे बिजनेस लोग कैसे डील करते हैं, मैं ये दूंगा तो आप मेरे को ये देना। सो भगवान के सामने भी कोई भी सो कॉल्ड हम समझते हैं, देवी देवताओं के सामने भी जाते हैं तो क्या करते हैं हम, भगवान ये कर देना तो मैं आपको ये करूंगा, आपके लिए बड़ा आसन बनाऊंगा, आपके लिए अच्छा ये करूंगा, आपको अच्छी तरह से पूजूंगा, थोड़ा सा मेरे बच्चे को थोड़ा पास कर देना, बुद्धू है, या बेटी की शादी नहीं हो रही उसको शादी करा देना, हमारे बिजनेस में प्रॉब्लम्स आ रहे हैं तो थोड़ा उसको ठीक कर देना। सो भक्ति वहीं होती है जहां हम सिर्फ एकमात्र एक ही इच्छा लेकर जाते हैं, आपको क्या पसंद है वो हम करें। कृष्णा को अगर तंबाकू नहीं पसंद है तो नहीं खाएंगे, कृष्णा को मांसाहार नहीं पसंद है तो नहीं खाएंगे। prabhupada जी बोलते हैं हमने कोई हार्ड फास्ट एंड रूल नहीं रखा है, अगर कृष्णा कल को बोले मेरे को मीट दो तो हम कल को मीट यहाँ ऑफर करेंगे, अगर भगवान कृष्ण कहे तो। भगवान ने क्या कहा है ऑफर करने के लिए? पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति तदहम भक्ति उपरतम अश्नामि प्रयतात्मना। मैं खुद लेता हूं, भगवान खुद बोल रहे हैं अश्नामि प्रयतात्मना भक्ति उपरतम, उसमें भक्ति होनी चाहिए। पत्रम पुष्पम फलम, ये कोई तो कोई भी प्राप्त कर सकता है। एटलीस्ट इंडिया में तो कहीं पे भी आपको तुलसी महारानी मिल जाएगी, कुछ एक फल मिल जाएगा, पानी तो मिल ही जाएगा, क्योंकि यहाँ इतने सारे रिवर्स हैं। सो भगवान को ऑफर करने के लिए भगवान कोई बड़ी चीज नहीं मांग रहे, परंतु ये था माम प्रपद्यन्ते ताम सथैव भजामि। अगर आपके समर्थ सामर्थ्य है भगवान को छप्पन भोग चढ़ाने का तो रोज चढ़ेगा। इसका अर्थ नहीं है कि भाई भगवान ने तो सिर्फ थोड़ा तुलसी पानी मंगा दिया है, हम खुद खाएंगे अच्छी तरह से और भगवान को क्या देंगे, माखन मिश्री। सो कुछ लोग मिले मेरे को, बोलते हैं हम तो रोज कान्हा को माखन मिश्री खिलाते हैं। तो मैंने बोला बाकी चीज, क्योंकि यशोदा माई तो सिर्फ माखन मिश्री नहीं खिलाती थी कृष्ण को। बहुत अच्छा एक सॉन्ग है भक्ति विनोद ठाकुर ने लिखा, कितने आइटम्स खिलाती थी यशोदा माई, और बुला बुला कर खिलाती थी, क्या तू तुम कमजोर पड़ जाएगा, तू मर जाएगा, इधर आ इधर आ कान्हा इधर आ, खिलाती। तो इसमें लगभग एवरी डे बहुत सारे आइटम्स कृष्ण को प्राप्त होते। क्यों? क्योंकि बहुत हार्ड वर्क करते थे कृष्ण। क्या क्या हार्ड वर्क करते थे?
काफ्स को चराते थे भगवान। सो, <clears throat> चराना ऐसे जाते थे और ज़्यादा चराते नहीं थे, खेलते ज़्यादा थे। सो, उस खेल खेल में क्या था, सारा गंदा होकर आते थे। सो, यहाँ कथन है भागवतम में कि कैसे यशोदा माई उनको बुलाती हैं, अच्छी तरह से स्नान कराती हैं, फिर अच्छी तरह से ड्रेस करती हैं उनको, फिर बैठा कर ये बोलती है, क्योंकि krishna क्या है, चंचल है ना, फिर भागना चाहते हैं वो वापस। जैसे बच्चों को अच्छी तरह से ड्रेस कर दो तुरंत क्या करते हैं, बच्चों को अपने दोस्तों को दिखाना चाहते हैं। सो वैसे ही भगवान भी जब भागना चाहते थे वापस पकड़ के, नहीं नहीं अभी नंद बाबा बैठे हैं, तुम भी उनके बगल में बैठ जाओ। So this is a very personal philosophy, ये पर्सनल फिलोसफी है। ऐसा नहीं है कि krishna थे, कुछ स्वरूप है, ऐसा नहीं है। भगवान आज भी हैं, हमारे समक्ष ही हैं, पर हम उनको इन आंखों से नहीं देख सकते। सो इसलिए कानों से हमको सुनना है भगवान। सो इसी अर्थ यहाँ गुड़ाकेश, जब अर्जुन <clears throat> Dronacharya से धनुर्विद्या सीख रहे थे तो उनमें एक स्पेशल क्वालिटी ये थी कि रात को जब लोग सो जाते थे, दूसरे बच्चे सो जाते थे, तो वो उठकर अभ्यास करते थे। He used to sleep very less, hardly he used to sleep, क्योंकि उनमें वो उत्साह था कि मेरे को सीखना है। इस तरीके से वो द्रोणाचार्य के फेवरेट स्टूडेंट बन गए थे। सो, इसलिए कहा गया है कि if you want to become favourite of someone you have to get their kripa. अगर हमको prabhupada जी का फेवरेट बनना है तो क्या करना है हमको? Chant Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. 16 rounds जप करना है, prabhupada जी के पुस्तकों को वितरण करना है। इस तरीके से prabhupada जी ने बहुत सिंपल चीजें बताई हैं जिसको अगर हम ध्यान पूर्वक करें तो हम prabhupada जी को और krishna को, भगवान krishna को प्लीज कर सकते हैं। सो इसी तरीके से लेजीनेस, ये जो लेजीनेस है ना, जैसे सुबह मंगल आरती सबको उठना चाहिए, सबको उठना चाहिए, हर एक जीव को। जीव जागो जीव जागो गोरा चंद्र बोले, कोठा निद्रा जाओ पिसाचीरा खोले, उठो और किसको छोड़ो? पिसाची। पिसाची का अर्थ क्या है? विच। ये विच कौन है? यही निद्रा, आलस, आलस्य। जब ठंडी का सीजन होता है तब टेस्ट, असली टेस्ट आता है कि कौन मंगल आरती उठता है कौन नहीं उठता है।
क्योंकि उस समय में क्या है, माया देवी का प्रकोप बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, और हम तो एक चादर नहीं, कितने दस बारह चादर लेकर सोते हैं। सो मम्मी पापा आएंगे, एक चादर उठाएंगे, दूसरा उठाएंगे, तीसरा, वो खुद ही थक जा रहे हैं। सो इस प्रकार से जब हम, हम माया को पकड़ कर बैठेंगे तो नहीं छोड़ पाएंगे, हमको छोड़ना पड़ेगा। कुछ लोग पूछते हैं, प्रभु जी माया छोड़ती नहीं, माया बनी है नहीं छोड़ने के लिए, परंतु आपको भी माया को छोड़ना पड़ेगा। जैसे पार्टनरशिप का मतलब है आप आधा पकड़ रहे हैं ना, अगर ये हाथ पकड़ रहा है तो दूसरा हाथ भी पकड़ रहा है, अगर आप छोड़ेंगे तो krishna खींचेंगे। सो आलस्य के ऊपर अगर हमको जीतना है तो अभ्यास करना है हमको। किसकी तरह अभ्यास करना है? अर्जुन की तरह। अभ्यासेन कौन्तेय वैराग्य च गृह्यते। सो अभ्यास करना पड़ेगा। इसके लिए prabhupada जी ने कहा है साधना करना है हमको। उठते ही क्या करना है? Hare Krishna मंत्र जप करना है जोर से। Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। इससे तुरंत हम सत्वगुण में आ जाएंगे। हरि नाम से तुरंत हम सत्वगुण में आ जाएंगे। थोड़ा जोर से जप करना है, धीरे से जप करोगे तो फिर से सो जाओगे। फिर दूसरा है निद्रा। <clears throat> सो महाभारत में तेरहवां दिन जब अर्जुन ने एक प्रतिज्ञा ली थी जयद्रथ को मारने की, और इतने क्रोधित थे अर्जुन। क्यों क्रोधित थे कोई बता सकते हैं? अभिमन्यु को सात योद्धाओं ने मिलकर मारा। So he was very upset. और सबसे पॉइंट ये था कि बचाने के लिए भी जयद्रथ ने सारे पांडवों को रोक दिया था, क्योंकि उनके पास शिवजी का बूंद था कि एक दिन वो समस्त पांडवों को एक साथ रोक पाएंगे। So Jayadratha became the cause of the death of Abhimanyu. So उन्हें प्रथम ये किया। फिर कितने अक्षौहिणी को मारा अकेले? सात अक्षौहिणी, फोर्टीन लाख सोल्जर्स। हमको याद है हम जब कब ना छुट्टियों में गेम खेलने जाते थे तो बीच में ना वो कुछ सोप और ये सब रखते हैं और एक छोटा सा वो सर्कल्स देते हैं पच्चीस पच्चीस ऐसे, सो फेंकते हैं फेंकते हैं, कभी कुछ जीतते तो है नहीं <laughs> क्योंकि बनाया ऐसा है। <laughs> सो फेंक फेंक कर हम भी थक जाते हैं, छोड़ देते हैं। बीस बार पच्चीस बार, कभी कभी ऐसे रत लग जाता है तो तीस बार, पर कुछ स्टेज आता है हम क्या थक जाते हैं। अर्जुन चौदह लाख लोगों को मारने के बाद भी थके नहीं।
फिर जयदत्त को मारा। फिर दुर्योधन ने क्या किया? दुर्बुद्धि है। दुर्योधन ने कहा कि अभी भी हम लड़ाई करेंगे। सो दोनों दोनों सेनाओं के तरफ सारे जो सोल्जर्स है सब थक गए थे। जैसे जन्माष्टमी के दिन हम सब सेवा करते हैं ना, कैसे थक जाते हैं, पूरा दिन सेवा करते हैं। या कोई इंपॉर्टेंट दिन है जहां आप सोए भी नहीं, हार्डली एक दो घंटा सोए हैं, कैसा रहता है, कैसा लगता है जैसे अब भी बेड मिल जाए या इधर ही गिर जाऊं तो फ्रेश हो जाऊं, क्योंकि निद्रा एक आवश्यकता है हमारे शरीर के लिए, सोना एक आवश्यकता है शरीर, नीड्स that रिक्यूपरेशन। सो इसी प्रकार से जब दुर्योधन ने डिक्लेयर कर दिया तो सब लोग अंदर से तो सब नाखुश थे, बट एक क्षत्रिय कभी भी चैलेंज के लिए मना नहीं कर सकता। अंदर अंदर से वो लोग बहुत प्रताड़ित थे, दे वर ऑल डिस्टर्ब्ड। थोड़े समय के बाद अर्जुन खुद आए बीच में, सबके बीच में आए और बोले कि एक काम करते हैं, आप सब लोग दिख रहे हैं बहुत नींद आ रही है, अब सबको थक गए हैं, यहाँ ही हम सो जाते हैं, if you all agree. तो सब लोग इतने खुश हुए कि विपक्ष वाले लोग भी उनको आशीर्वाद दे रहे हैं। विपक्ष वाले लोग बोल रहे हैं आपकी कामनाएं पूरी हों, और वो लोग सो गए। तो दुर्योधन जाकर द्रोणाचार्य को बोलते हैं कि ये बहुत अच्छा समय है, अर्जुन भी सो रहा है, उसको जाकर हम मार सकते हैं। ये दुर्बुद्धि है ना। द्रोणाचार्य बोलते हैं उनको कि अर्जुन एक ऑर्डिनरी इंसान नहीं है, बड़े बड़े यक्षगण, गंधर्व, देवताओं भी मिलकर अभी भी जाकर उसको अगर चैलेंज करेंगे तो भी उसको मार नहीं पाएंगे। क्यों? फिर बाद में द्रोणाचार्य बताते हैं दुर्योधन को, खांडवप्रस्थ जो अग्नि को उनने सेटिस्फाई किया था एक पूरा फॉरेस्ट को जलाकर, इंद्रदेव आए थे, वर्षा कर रहे थे अपने बाणों मात्र से, सारे इंद्रदेव का जो पानी है उसको पकड़ कर रख दिया। सो बता रहे हैं एक ऑर्डिनरी पर्सन ऐसा कर ही नहीं सकता, कोई ऑर्डिनरी वॉरियर कर ही नहीं सकता। सो अर्जुन जो है बहुत बहुत स्पेशल है। क्यों स्पेशल है prabhupada जी यहाँ बताते हैं, क्योंकि वो krishna भावामृत है, krishna से जुड़े हुए हैं। किस प्रकार जुड़े हैं? एक मित्र की तरह।
और ग्यारहवें अध्याय में बहुत अच्छी तरह से वर्णन है कि किस तरीके से भगवान के साथ वो बैठते थे, खाते थे, सोते थे। सो जब विराट रूप देखा अर्जुन ने भगवान krishna का तो बहुत डर गए थे। माय गॉड, हमारे पास बहुत सारे मित्र होते हैं, सडनली उस मित्र का पता चलता है यार ये तो मल्टी बिलियन ट्रिलियनर है। और ना उसको कैफे ले जाते थे, यहाँ वो कंजूसी करता था, मैं पैसे देता था, बट is a multi billionaire. इसी प्रकार से विराट रूप देखने के बाद अर्जुन बिल्कुल अचंभित हो गए थे। My God Krishna please forgive me, हाथ जोड़ के ऐसे प्रार्थना करने लगते हैं। थर्टी सिक्स से लेकर फोर्टी फोर नौ श्लोक है जहां अर्जुन प्रार्थना कर रहे हैं, मेरे को क्षमा कर दीजिए, मैंने ये कह दिया आपको, हे यादव कह दिया, हंसी मजाक में आपका उड़ा दिया, सबके सामने हम हंसी कर देते हैं ना दूसरों की, ऐसे ऐसे कर कर हाथ जोड़ रहे हैं, प्लीज फॉरगिव मी। सो इससे पता चलता है कितने वो घनिष्ठ हैं भगवान के, he so close to the Lord. और बाद में भगवान खुद बता रहे हैं उनको अठारह अध्याय के सिक्सटी फोर्थ वर्स में, गुह्यम, गुह्य ज्ञान मैं तुमको बता रहा हूं। क्यों? क्योंकि तुम मेरे परम मित्र हो। परम मित्र, ये शब्द यूज किया है भगवान ने, परम मित्र, सिर्फ मित्र नहीं, परम मित्र। सो वहां ये बताते हैं क्या, मनमना भव मद भक्तो मध्याजी माम नमस्कुरु। आज ये ओपन सीक्रेट है, सोचो भगवान सिर्फ अपने परम मित्र को ही बता रहे हैं ये सब चीज। It's not meant for everyone. फिर भी भगवान, फिर भी उनके शुद्ध भक्त prabhupada जैसे और परंपरा से ये प्राप्त ज्ञान, हमको ये पता चल रहा है कि परम गुह्य ज्ञान क्या है जिससे हम भगवान से जुड़ सकते हैं। वो है मन मना भव मद भक्तो मध्याजी माम नमस्कुरु। मन मना कैसे करना है? हमेशा जप करना है। Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। यहाँ prabhupada जी बताते हैं कि अर्जुन किस प्रकार से भगवान को याद करते थे। जागते समय, सोते समय। जागते समय तो ठीक है, याद करना बहुत आसान है। सोते समय क्या हम भगवान को याद कर रहे हैं? That is the biggest challenge for us. So practice makes man perfect. अब हमको प्रैक्टिस करना है कि चलते बैठते खाते पीते भी Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, ये निकले। बहुत बहुत काम है। कुछ लोग बोलते हैं ना सोलह माला हो गया टांग देते हैं, कल को मिलेंगे बाय। <laughs> बट जो जानता है कि I have to come to this platform, अगर मेरे को अर्जुन की तरह बनना है, जहां भगवान मेरे को गुह्य ज्ञान प्राप्त करे, मेरे हृदय में ये ज्ञान आए, तो हमको बहुत प्रयास करना है। क्योंकि अर्जुन के लिए तो बहुत बड़ा टास्क था, इतने लोगों, बड़े बड़े लोगों को मारना था। हमको किसको मारना है? तमोगुण को मारना है, निद्रा को मारना है, आलस्य को मारना है। सो ये एक बहुत बड़ा टास्क है हम सबके साथ। नेक्स्ट चीज़ ये है कि
करना है तो पूरा ही मार देना।
पूरा मारना हमारा अभी सामर्थ्य नहीं है, सो धीरे धीरे कम करो। <laughs> फिर एक दिन ऐसा आएगा कि वो पूरा मर जाएगा। चाणक्य पंडित बताते हैं कि अगर डिजीज और अनइनवाइटेड गेस्ट उनको मत खिलाओ तो क्या होगा, वो चले जाएंगे। हम बीमारी को और उत्साह देते हैं, बर्गर, पिज़्ज़ा, ये वो तामसिक खाना खाना, चाय कॉफ़ी, ये सारे राजसिक खाना खाना, ये सारी चीज़ें क्या है, डिजीज़ को बढ़ाती हैं। इन लोगों को आप खिलाएंगे ना तो धीरे धीरे धीरे, जैसे कुत्ता भोंकता है ना, कुत्ते देखे भोंकता हुआ कुत्ता देखो, भोंकता रहेगा भोंकता रहेगा भोंकता, फिर थोड़ी देर के बाद क्या होता है, वो चुप होकर बैठ जाता है, क्योंकि उसको भी पता है I have to reserve my energy. <laughs> ऐसे भोंकता रहा तो और खाना नहीं मिला तो। सो इसी प्रकार से जो काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य हमारे सामने भोगते रहते हैं, खिलाओ खिलाओ, और अगर हम टॉलरेट कर कर krishna को याद कर कर, कैसे याद करना है? Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, हरे राम हरे राम राम राम। prabhupada बताते हैं बहुत टाइटली हमको krishna के लोटस फीट पकड़ना है, बहुत टाइटली। सो हमको बहुत सीरियसली चैंटिंग करना है, तब तब जाकर धीरे धीरे ये काम, क्रोध, लोभ चुप हो जाएंगे, चुप हो जाएंगे, पर खत्म नहीं होंगे। जब तक ये शरीर है तब तक ये रहेंगे, पर अगर आप krishna को पकड़ कर बैठेंगे तो ये कुछ कर नहीं पाएंगे। <clears throat> इसलिए यहाँ पांचवें अध्याय में भी कहा है, शरीर प्राक शरीर विमोक्तनाथ, जब तक ये शरीर है तब तक ये सारी चीज़ें रहेंगी, पर अगर इस शरीर में रहकर भी हम इन चीज़ों को त्याग कर दें तो वो व्यक्ति krishna भावामृत प्राप्त कर सकता है। फिर दूसरे भाग जो है, सेनयोर उभयोर मध्य रथ स्थाप्यत्न रथोत्तमम, ये जो रथ है वो भी उत्तम रथ है। किसने दिया था ये रथ अर्जुन को? krishna ने दिया। krishna तो चला रहे हैं।
अग्निदेव ने दिया है। अग्निदेव ने ये रथ दिया है हमको। सो, इससे पता क्या चलता है, एक बार महाप्रभु चैतन्य महाप्रभु साउथ इंडिया टूर के लिए गए थे। अभी कुछ भक्त लोग गए हुए हैं साउथ इंडिया टूर। सो वहाँ श्रीरंगम क्षेत्र है। कौन सा क्षेत्र है? श्रीरंगम। बहुत बड़ा विशाल मंदिर है भगवान का। भगवान का नाम है रंगनाथ। और वहाँ एक ब्राह्मण bhagavadgita के 18वें अध्याय को बैठकर रोज अध्ययन करता, पर क्योंकि उसकी स्कॉलरशिप नहीं थी, in the sense he was not so well trained, so उल्टा फुल्टा पढ़ रहे थे। तो लोग, कुछ लोग निंदा कर रहे थे, कोई मजाक कर रहे थे, सब हंसकर चले जाते थे। महाप्रभु जब आए, परंतु इंटरेस्टिंग चीज़ यह था, जब वो पढ़ते थे तो आंखों में आंसू आ रहे हैं, उनके ये जो कंपन है वो ना ऊपर रोमांच कंपाश्रु, सारे क्या बोलते हैं उसको इंग्लिश में, गूस बम्प्स, गूस बम्प्स थे उनको, आंखों में आंसू आ रहे हैं। तो महाप्रभु ने कहा ये क्या कर रहे हैं आप? तो बोला थे मेरे गुरु महाराज ने मेरे को आदेश दिया है कि bhagavadgita प्रतिदिन पढ़ना है। सो जब भी मैं bhagavadgita को पकड़ता हूँ ऐसे और पढ़ता हूँ तो ये चित्र आता है। आप देख रहे हैं कौन सा चित्र है? भगवान krishna इस सारे संसार का क्या बताते हैं भगवान, अहम सर्वस्य प्रभवो मत्ता सर्वम प्रवर्तते। ये पूरे संसार, ये सारी शक्तियां मेरे से आ रही हैं। वो अपने, अपने मित्र के लिए क्या बने हैं? सारथी, ऑर्डर कैरियर। सारथी का अर्थ है ऑर्डर कैरियर, आपको ऑर्डर लेना है। ये चीज जब भी मैं पढ़ता हूँ bhagavadgita तो ये चित्र मेरे मन में आता है और मैं सोच सोच कर आंखों में आंसू आते हैं। तो महाप्रभु ने क्या किया, उसको आलिंगन करके बोला you have understood what Bhagavad Gita is. हमारा इटर्नल रिलेशनशिप है krishna के साथ, कभी भी नहीं टूट सकता। और krishna हमारे लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हैं, पर किसके लिए? एक शुद्ध भक्त के लिए। क्योंकि शुद्ध भक्त कोई कामनाएं नहीं रखते। बाकी सपोज मैं बहुत रिच हूं तो आप सब मेरे बगल में मंडराते रहेंगे, क्यों? भाई इसके पास पैसा है। कल को सारा पैसा चला गया तो कोई नहीं रहेगा, कोई नहीं रहेगा बगल में। That is the real test. बीबी भी थोड़ा दूर बैठेगी, बच्चे भी दूर बैठेंगे। क्यों? क्योंकि वो आपसे प्रेम नहीं करते थे। किससे प्रेम करते थे? Money is sweeter than honey.
ये तो बस एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, मैं नहीं बोल रहा हूँ सब लोग ऐसे ही हैं। <laughs> कल को बीवी को मत बोलना भाई तुम ऐसा करोगे <laughs> साइड में हो जा, नहीं। परंतु जब तक हमारे हृदय, हमारे हृदय में ये काम क्रोध लोभ खेलता रहेगा तब तक ये ऐसी इच्छाएं आती रहेंगी। सो इसीलिए हमको krishna के साथ संबंध जोड़ना है, तब जाकर असली, क्योंकि krishna कभी भी छोड़ते नहीं हमको। हम एक निम्न शरीर भी लेते हैं, जैसे कि उदाहरण के लिए सुअर का शरीर अच्छा दिखना, दिखने में भी अच्छा नहीं है, राइट? और खाता भी गंदे चीज़ें, फिर भी भगवान उसके हृदय में परमात्मा रूप में स्थित है, क्योंकि वो जीव भगवान का अंश है और भगवान अपने अंश से बहुत प्रेम करते हैं। अंश प्योर है, krishna की तरह प्योर है, हम भी सब प्योर हैं, परंतु अभी एक गलत अहंकार को पहनकर, इस शरीर को पहनकर हम बैठे हैं, ये सोच रहे हैं कि हम krishna से विलग्न होकर इस भौतिक संसार में क्या करेंगे, भोग करेंगे। इसलिए prabhupada बोलते हैं कि कोई भी आश्रम में रहो, भक्ति विनोद ठाकुर बोलते हैं कोई भी आश्रम में रहो, क्या करो, Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे, निरंतर जप करो, Hare Krishna महामंत्र का जप करो। इस तरीके से हम जल्दी भगवान के साथ हमारा इटर्नल संबंध जोड़ सकेंगे। और दूसरा चीज़ ये भी है, <clears throat> अगर हमको bhagavadgita समझना है तो अर्जुन ने जो किया, जैसे कहा ना गुड़ाकेश, अर्जुन ने निद्रा और आलस के ऊपर विजय पाई। हमको भी निद्रा आलस, अगर अर्जुन की कृपा प्राप्त करें, गुरु की कृपा कर, प्राप्त करें तो तमोगुण से बाहर निकलेंगे। तमोगुण से बाहर निकलेंगे तो दूसरा, दूसरा कौन सा गुण आता है फिर? रजोगुण। रजोगुण में स्पेशल चीज क्या है? इंद्रियां विचलित रहती हैं, इच्छाएं नाचते हैं हमारे हृदय में, भौतिक इच्छाएं, ये चाहिए वो चाहिए ये चाहिए ये प्राप्त करना है, I want to become the head of X Y Z. So उसके लिए क्या करना है? ऋषिकेशेन भारत। भगवान हमारे इंद्रियों के स्वामी हैं। इन इंद्रियों को किसके, किसके सेवा में डालना है? krishna की सेवा में डालना। सो मंदिर जब आते हैं तो सेवा के मूड से आना है। क्यों? ये, ये सारे इंद्रियां क्या हैं? चंचल हैं। krishna की सेवा में नहीं लगाऊंगा तो कहाँ लग जाएंगे? भौतिक इच्छाओं में लग जाएंगे। मंदिर में भी आएंगे तो भी ऐसे देखेंगे ये ठीक नहीं, इधर ये हो सकता है, स्वामी जी ये कर दो ना। मतलब फ्री एडवाइजर्स बहुत लोग होते हैं, जेन्युइन लोग बहुत कम होते हैं। फ्री एडवाइस देने वाले तो मेन्यू थोड़ा बदल दीजिए, स्वामी जी क्या पूरी सब्जी हमेशा, मैं हर संडे आता हूँ सेम चीज़ खिलाते हैं, थोड़ा अलग चीज़ खिलाओ। <laughs> ये नहीं कहेंगे स्वामी जी ये थोड़ा डोनेशन लीजिए और अच्छा चीज़ खिलाइए, ये नहीं बोलेंगे। <laughs> सो, अगर हमको रजोगुण से ऊपर आना है तो we have to surrender to Krishna. फिर भगवान बताते हैं अगर हमको शास्त्र समझने हैं, प्रथम चीज क्या है? श्रद्धा। क्या होनी चाहिए? इसमें हर एक शब्द परफेक्ट है क्योंकि भगवान कृष्ण से आ रहा है, ये श्रद्धा होनी चाहिए। जब श्रद्धा होगी तब जाकर हम आगे बढ़ पाएंगे और bhagavadgita को समझ जाएंगे। और स-, bhagavadgita का एसेंस क्या है? सर्वधर्मान परित्यज माम एकम शरणम, fully surrender to Krishna only. ये bhagavadgita का सारांश है। कोई लोग बोले हाँ सरेंडर हो गए प्रभु जी, खत्म हो गया, सोलह माला जप करते हैं, मंदिर आते हैं, थोड़ी बहुत सेवा कर लेते हैं, हो गया। नहीं, सरेंडर इतना आसान नहीं है। नींद में भी क्या होना चाहिए? Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम, तब जाकर फुल सरेंडर होगा, नहीं तो फुल सरेंडर नहीं है। ये सिम्टम्स है एक शुद्ध भक्त का। prabhupada जैसे शुद्ध भक्त ये सारी चीज़ें दिखाते हैं, ये सिम्टम्स हैं। सो ये सिम्टम्स आने के लिए हमको साधना भक्ति करनी है। और इस श्लोक से समझ में आता है कि गुड़ाकेश बनना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। इन चीज़ों के ऊपर विजय पानी है और ये प्राप्त होगा अगर हम सीरियसली चैंटिंग करेंगे।